नमस्कार दोस्तों, Rabbit farming के इस यूट्यूब चैनल Rabbit इन्फो पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं सोनू Unnati Rabbit Farm से। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लें, और जो दोस्त हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए हैं, अगर उन्होंने भी अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करें और साथ में बेल का बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आप हर नई वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो जो बच्चे आपको मिलते हैं वो अपने आप में प्योर होंगे, बशर्ते उनकी नस्ल एक जैसी होनी चाहिए। अगर न्यूजीलैंड वाइट है तो दोनों न्यूजीलैंड वाइट होने चाहिए, सोवियत चिंचला है तो दोनों सोवियत चिंचला होने चाहिए। ठीक है, जब आपको दोनों को दोनों के जो बच्चे आपको मिलते हैं तो आप उन बच्चों में से जो मेल और फीमेल आते हैं आप उनको कभी भी ब्रीडिंग ना करवाएं। वो रिश्ते में एक तरह से भाई बहन हो जाते हैं, और जो भाई बहन में अगर आप एक ही माँ बाप के बच्चों को अगर आपस में ब्रीडिंग करवाते हैं और सिबलिंग में अगर ब्रीडिंग करवाते हैं तो वो तब वो उसको बोलते हैं In-Line Breed. ठीक है, तो दोस्तों In-Line Breed से बचें। ये In-Line Breed जो होती है आपके फार्म को एक तरह से बर्बाद कर सकती है। इसमें आप जेनेटिकली बहुत दिक्कतें आती है, मोर्टेलिटी बढ़ जाती है, बच्चों में ग्रो लेवल डाउन हो जाता है, उनका वेट ग्रो नहीं करता टाइम पे, आप उनको ब्रीडर के तौर पे भी आगे जाके यूज़ नहीं कर सकते। अगर वही बच्चे किसी फार्म पे जाके क्रॉसिंग में काम लिए जाते हैं, ब्रीडिंग में काम लिए जाते हैं, वहाँ भी बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। इसके बाद में होता है In-Line Breed. जैसा कि आप मैंने पहले आपको Line Breed समझाया, उसमें आप समझ ही गए होंगे। In-Line Breed क्या होता है कि जब आप एक ही माँ बाप के बच्चों को आपस में क्रॉसिंग करवाते हैं तो उस वो कहलाती है In-Line Breed. In-Line Breed हमको अवॉइड करनी होती है Rabbit farming में हमेशा, कभी भी In-Line Breed हम यूज़ नहीं करना करनी चाहिए हम लोगों को। जैसा कि हम इंसानों में भी देखते हैं, जब भी हमारे रिलेशन होता है या हम बच्चों की शादी करते हैं तो लड़के की साइड के भी हम तीन गोत्र को जो है छोड़ते हैं, और वैसे ही लड़की की साइड के भी तीन गोत्र छोड़ते हैं। वो इसीलिए छोड़ते हैं ताकि उनमें किसी भी तरह से In-Line Breed का मिक्सअप ना आए, फ्यूचर में जाके उनमें जेनेटिकली कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये सेम सेम चीज़ हमें Rabbit farming में भी देखने को मिलती है। तो आप In-Line Breed से बचें, मैक्सिमम Line Breed पे जाएं, अलग अलग माँ बाप के बच्चों को क्रॉस करवाएं, उनसे बच्चे लें, उन बच्चों में भी आप कैटेगराइज करें, फीमेल अलग और मेल अलग। कभी भी उनके एक ही माँ बाप के बच्चों को आप ब्रीडिंग में यूज़ ना करें। बहुत सी बार हम एक गलती करते हैं कि एक मेल तो सेम यूज करते हैं लेकिन फीमेल अलग अलग यूज कर लेते हैं। यानी कि मैं आपको एग्जांपल के लिए बताऊं, मेरे पास एक मेल है अगर सोवियत चिंचला, और मेरे पास तीन अलग अलग फीमेल है, एक सोवियत चिंचला, एक न्यूजीलैंड वाइट और एक कैलिफोर्निया। अगर मैं तीनों फीमेल को इसी मेल के साथ ब्रीडिंग करवाता हूँ और उनके जो बच्चे आते हैं तो उनकी मदर अलग अलग होगी लेकिन फादर सेम होगा। तो कभी भी उन अलग अलग मदर के लिए हुए बच्चों को भी आपस में ब्रीडिंग ना कराएं, क्योंकि उनका फादर सेम है, उनमें एक ही मेल की genetics है। तो इस तरह से आप इस तरह से भी आप In-Line Breed में चले जाते हैं। तो इस चीज़ से भी आप बचें, In-Line Breed पे ना जाएं, हमेशा Line Breed चूज़ करें। Line Breed का आप ऑलरेडी समझ चुके हैं, फिर भी ना समझो तो एक बार मैं फिर उसी चीज़ को रिपीट करना चाहूँगा। अलग अलग माँ बाप माँ बाप के बच्चे सेम नस्ल के, अगर न्यूजीलैंड वाइट है तो मेल फीमेल दोनों न्यूजीलैंड वाइट, उनको बोलते हैं Line Breed. और एक ही माँ बाप के दो बच्चे मेल और फीमेल, चाहे वो किसी भी नस्ल के हों, वो होती है In-Line Breed. तो दोस्तों अगर आप ब्रीडिंग पर्पज़ पे जाते हैं तो हमेशा Line Breed पे जाएं, ना कि In-Line Breed पे। Line Breed सक्सेस है, कम से कम प्रॉब्लम आपको देगी, ग्रो लेवल पे कोई दिक्कत नहीं आएगी और उनको आप फ्यूचर फ्यूचर ब्रीडर के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। तो ये थी आज की अपडेट। Thank you दोस्तों।